नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ दिव्या सिंह। देश के अलग अलग हिस्सों से कई ऐसी खबर सामने आती है जो हैरान करने वाली होती है, जहाँ हिंदुओं के खिलाफ एक बड़ी साजिश का खुलासा होता है। हिंदुओं के त्योहारों में खलल डालने की कोशिश कट्टरपंथियों की तरफ से खूब की जाती है। वहीं Uttar Pradesh के Bahraich में मूर्ति विसर्जन के दौरान जमकर हिंसा देखने को मिली है। बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है, क्योंकि इस घटना में एक की मौत हुई है और कई लोग घायल बताए जा रहे हैं। वहीं सीएम योगी इस मामले पर काफी ज्यादा सख्त नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा है कि बवाल करने और माहौल बिगाड़ने वाले किसी भी कीमत पर बचेंगे नहीं। सीएम योगी के आदेश पर ताबड़तोड़ एक्शन भी जारी है। मामले में 30 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है। मुख्य आरोपी का नाम सलमान बताया जा रहा है। वहीं सीएम योगी के निर्देश पर UP STF chief amitabh yas हाथों में पिस्टल लिए सड़क पर उतर गए हैं, जिसके बाद से इलाके में भगदड़ मची हुई है और आरोपियों में खौफ का माहौल भी देखा जा रहा है। आज इसी पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के executive editor Rajiv sir. Sir, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
आखिर बार-बार हिंदुओं के त्योहारों को ही क्यों टारगेट करते हैं ये लोग?
क्योंकि ये हिंदुओं के खिलाफ हैं, ये हिंदुओं से नफरत करते हैं, ये हिंदुस्तान में रहने के योग्य नहीं हैं, इसलिए इन लोगों ने हमेशा से टारगेट किया हिंदू पर्व त्योहारों का। जैसे कोई पर्व त्योहार मनाया जाता है, एकजुटता का प्रतीक होता है और उसमें ये दिखाया जाता है कि हम अपने धर्म का प्रदर्शन कर सकते हैं। अब ये जिहादियों को समझ में नहीं आता। ये लोग ताजिया निकालेंगे जो अरब में कहीं नहीं निकाला जाता, ये भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश में निकाला जाता है। ये आपसी रंजिश को भूल जाते हैं। पहले शिया और सुन्नी के बीच इसको लेकर इतना हंगामा चलता था कि शिया ताजिया निकालेगा, सुन्नी उसके खिलाफ होगा। इन लोगों ने पीढ़ी दर पीढ़ी लोगों को बता दिया कि देखो ये विवाद तो है, लेकिन आज बहुत सारे लोगों को, यानी कि मुसलमानों को पता ही नहीं है कि हमारे बीच कन्फ्लिक्ट कितना बड़ा था, किसने मारा था। ये जो बोलते रहते हैं या हुसैन हम न हुए, उसमें ये किसको टारगेट करते हैं? मुआविया कौन था जिसने हुसैन की हत्या करवा दी थी? ये शिया सुन्नी का विवाद अब इन लोगों ने एकजुटता में तब्दील कर दी है। ये ताजिया में क्या कभी हिंदुओं ने इन लोगों के खिलाफ पत्थरबाजी की है? ये जो बार बार बोलते हैं वो नारे क्या प्रवोक करने वाले नहीं हैं? प्रवोक करने वाले इसके भी नारे होते हैं। ये नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, ये नारे क्या है? ये कोई युद्ध के जैसा माहौल है? ये तो युद्ध का नारा है और उसे तुम सड़कों पर बोलते हुए चलते हो तो किसी हिंदू गली मोहल्ले से पत्थरें तो नहीं फेंकी जाती है, क्योंकि पत्थर फेंकी जाती तो ऐसी घटनाएँ सामने आती। लेकिन इन लोगों का एक टारगेट है, कैसे भी करके हिंदू त्योहारों के प्रदर्शन को रोको। और इनकी ये साजिश जो है ये बरसों से चलती रही है और उसमें ये जो अभी इंडी अलायंस बना है, पहले ये यूपीए हुआ करता था और इसकी सो कॉल्ड सेकुलर मानसिकता और मानसिकता वाली पार्टियां, इन लोगों ने पूरे एक दुष्चक्र कायम किया और उसके लिए ये सारी सो कॉल्ड सेकुलर पार्टियां जिम्मेदार है जिसकी सरकारें हुआ करती थी। हुआ या कि इन लोगों ने तो ये सोच लिया कि ऐसे शोभा यात्रा को, इस तरह के जुलूस को या फिर प्रदर्शन को कैसे रोका जा सकता है। तो इन लोगों ने स्ट्रेटजी बनाई कि प्रदर्शन को वन टू वन रोक नहीं सकते, झगड़ा होगा, दंगे फसाद होंगे, तो उसके बाद क्या प्रदर्शन रुक जाएंगे या फिर एक दो लोगों की मौत होगी उसके बाद भी प्रदर्शन नहीं रुकेगा। लेकिन इसके लिए हमें पॉलिटिकल संरक्षण चाहिए और पॉलिटिकल संरक्षण किसने दिया? इन पार्टियों ने। तो हुआ ये कि जब जब ये जुलूस निकलता है, कोई शोभा यात्रा निकाली जाती है, सरस्वती पूजा, लक्ष्मी पूजा, दुर्गा पूजा, हर समय या हनुमान जयंती, रामनवमी, जब जब कुछ निकाले जाते हैं शोभा यात्राएं, तो इन लोगों के आसपास के मोहल्लों में इन लोगों ने पहले से ही प्लानिंग कर रखी थी, हर जगह हर समय। और उस प्लानिंग का हिस्सा होती थी ये सो कॉल्ड सेकुलर पार्टियां। और ये लोग पहले उन प्रदर्शनों पर हमला करते थे और हंगामा खड़ा करते थे। हंगामा खड़ा करने के बाद हुआ ये कि हर बार प्रदर्शन से पहले सरकार अलर्ट मोड पे आ जाती थी, क्योंकि अब अगर अखिलेश यादव की सरकार Uttar Pradesh में हो, मुख्यमंत्री जब अखिलेश यादव थे तो हुआ होता यही था। ऐसा नहीं था कि उस समय प्रदर्शन थोड़े बहुत नहीं हुए, दंगे नहीं हुए, हंगामा नहीं हुआ, लेकिन हुआ ये कि जब सरकार पुलिस को आदेश देती थी कि देखो इन क्षेत्रों की व्यवस्थाएं पूरी तरह से चेंज कर दो, इनके रूट को बदल दो, कोई मुस्लिम मोहल्ले से जा नहीं सकता है, इसके प्रदर्शन का तरीका बदल दो, ये जुलूस निकालेंगे तो कोई जय श्री राम के नारे न लगाएं, ये शांति से बिना डीजे बजाए हुए, बाजा बाजा बजाए हुए भी मुस्लिम मोहल्लों से गुजरने की जरूरत पड़े तो वहां से शांतिपूर्ण तरीके से दोनों तरफ पुलिस की व्यवस्था होनी चाहिए। और फिर क्या हुआ कि एक दो झड़प हुई नहीं कि पूरे एरिया में कर्फ्यू लगा दिया गया। अब अगले साल फिर जब रामनवमी हो, दुर्गा पूजा विसर्जन हो, सरस्वती पूजा का विसर्जन हो, सरस्वती माता माता सरस्वती जी का, तो किसी भी पर्व त्योहार में इन लोगों ने टारगेट कर लिया कि पिछला रिकॉर्ड दिखाओ। पुलिस के पास पिछले रिकॉर्ड है कि देखिए इन इन क्षेत्रों में प्रदर्शन के दौरान हंगामा हुआ था, दंगा फसाद हुआ था। अब दंगा फसाद हुआ था तो क्या किया जाए?
जब भी शोभा यात्रा निकलने का समय आए उससे पहले ये लोग कर्फ्यू लगा देता था। यानी कि मुसलमानों का मेन एजेंडा जो साजिश, वो कामयाब हो गया। ये यही चाहता है कि हमारे क्षेत्र से गुजरो नहीं, हम एक अलग देश के तौर पर पाकिस्तान, मिनी पाकिस्तान बनाकर रहेंगे।
और हमसे डर के रहो।
और अगर पाकिस्तान बना के रखा है तो डरना पड़ेगा। तुम हमारे मोहल्ले में कैसे गुजर गए, कैसे जय श्री राम के नारे लगा दिए। अब सरकार जब तक संरक्षण दे रही थी अलग अलग राज्यों में, अगर इन पार्टियों की सरकारें थी तो यही तरीका अपनाती थी। फिर धीरे धीरे क्या हो गया कि दशकों तक ऐसी प्रैक्टिस चलती रही और उसके कारण हिंदू डिमोरलाइज हो गए। फिर ये प्रदर्शन होना खत्म हो गया लगभग, ये जुलूस निकाले ही नहीं जाते थे। जुलूस के पहले ही कर्फ्यू लगा दिया गया, तो कर्फ्यू लगा देगा, पांच लोग से ज्यादा इकट्ठा नहीं हो सकते, तो फिर प्रदर्शन कैसे निकालोगे, शोभा यात्रा कैसे निकालोगे, जुलूस कैसे निकालोगे। तो इस तरह का एक दुष्चक्र बनाया गया कि पहले हंगामा करवाओ, फिर उसके बाद पुलिस प्रशासन को आदेश दो कर्फ्यू लगाने का, और फिर उसके बाद इन सारे हिंदू धर्म के त्योहार पर्व के समय जो शोभा यात्रा निकाली जाती है, जुलूस निकाले जाते हैं, उस पर प्रतिबंध अनौपचारिक तरीके से। ये कोई ऑफिशियल आदेश नहीं होता था कि सरकार ने कह दिया कि कोई प्रदर्शन नहीं होगा, कोई जुलूस नहीं होगा। ये अनऑफिशियल तरीके से पुलिस अलर्ट मोड पर उस जगह पर कर्फ्यू, तो उसके बाद आप जा ही नहीं सकते हो। सरकार भी बच गई और ये जिहादियों के साथ खड़ी नजर आई, ये दंगाइयों के साथ खड़ी नजर आई। तो इस दुष्चक्र को तोड़ा गया 2014 के बाद। सरकार ने कहा कि जो शोभा यात्राएं निकलती है वो तो निकलेगी ही, अगर तुम इन शोभा यात्राओं से चिढ़ते हो तो फिर तुम हंगामा करोगे, और हंगामा करोगे तो जो जो हंगामा करने वाला लोग होगा उसको पकड़ पकड़ के अंदर करो, प्रतिबंध मत लगाओ, कर्फ्यू मत लगाओ। ये शोभा यात्रा के बाद की बात है। अगर हंगामा करता है तो पहले हंगामा करने वालों को सजा दो। हिंदुओं को जो इतने समय से सुषुप्तावस्था में चले गए थे, जिनके मोरल को गिरा दिया गया था, अब Uttar Pradesh में अखिलेश यादव की सरकार, एक मुजफ्फरनगर में दंगा हुआ, यहां सारे हिंदुओं को पकड़ पकड़ के जेल में डाल दिया गया। क्यों? क्योंकि ये मजबूत हैं। अगर गुजरात में ऐसी स्थिति रहती तो फिर गुजरात में भी यही होता, लेकिन गुजरात में नहीं हुआ तो बैलेंस ऑफ पावर वहां दिखाई पड़ा, एक संतुलन। और जब शक्ति का संतुलन होता है तो सामने वाला यह सतर्क हो जाता है कि अगली बार हम करेंगे तो फिर मेरा क्या हश्र होगा ये जानते हैं। तो इसलिए अब शोभा यात्राएं निकलती है, ये छिटपुट तरीके से अभी भी ये कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं कि किसी तरीके से ऑब्जेक्शन लगाएं, हंगामा खड़ा करें, पहले से पत्थर रखो अपने अपने मकानों पे, अपने अपने घरों पे, और वहां पर जैसे ही एक इशारा हो उसके बाद सब कूद जाओ मैदान में। Bahraich में यही हुआ, शोभा यात्रा निकाले, विसर्जन की यात्रा निकाली जा रही थी। तो विसर्जन की यात्रा निकाली जाएगी तो भजन होंगे, कीर्तन होंगे, जय माता दी के नारे लगेंगे, जय श्री राम के नारे लगेंगे, और उसके बाद जो डीजे भी बजाया जा रहा है, गाजे बाजे के साथ विदाई होती है, तो उसमें तुम कह रहे हो, जैसे अखिलेश यादव कह रहे हैं कि ये डीजे पर कौन सा गाना बज रहा था ये बता दो, कौन सी भाषणबाजी हो रही थी ये बता दो।
हाँ, गाजे बाजे के साथ विदाई होती है।
अब हिंदुस्तान है तो यहाँ पर क्या जो भी डीजे पर बजाया जा रहा था या लोग भाषण दे रहे थे या नारेबाजी कर रहे थे, वो हिंदू धर्म के नारों के अलावा भी कोई नारा था कि हिंदू धर्म के नारा ही था? चाहे भगवान शिव के बारे में कहें या जय श्री राम कहें, जय भोले कहें, जय माता दी कहें या दुर्गा माता के जय कहें, यही सब बातें तो उसमें की जाएगी। तुम क्या साबित करना चाहते हो कि हिंदू पर्व त्योहारों में भोंडा नाच होता है? इन लोगों ने यही तो किया, हर बार बदनाम करने की कोशिश की। और जब यही जिहादी सड़क पर उतरता है तो ये ममता बनर्जी जैसे नेता, सीएम पश्चिम बंगाल की, वो क्या कहती है, हमें विश्वास नहीं है कि ये रमजान के पाक महीने में ये लोग है जो पत्थर फेंकेगा, मारेगा। जब पकड़ा गया तो फिर वो इस पर बोलने के लायक नहीं रही। ये स्थिति इन लोगों की है। Bahraich में भी यही करने की कोशिश की गई और Bahraich में जब ये करने की कोशिश की गई तो सत्ता बदल गई है, सरकारें बदल गई है, विचार बदल गए हैं और लोग भी बदल गए हैं। अब इन सारों का कॉम्बिनेशन एक बार कहर बन के टूटा। ये सलमान जो मुख्य आरोपी बताया जा रहा है, उसके घर की तरफ से गोली चली है और उस बच्चे की, Ram Gopal की मौत हुई।
जी।
Ram Gopal मिश्रा की मौत ये धर्म के लिए हुई है। अगर तुम सलमान के साथ खड़े हो तो उस पूरे मोहल्ले को दोषी माना जाएगा। अभी सीसीटीवी फुटेज खंगाले जा रहे हैं। ये जो 30 से लेके 42-45 लोगों को हिरासत में लिया गया है, इसकी संख्या भी बढ़ेगी, क्योंकि सरकार ने अपने तरीके से आदेश दे दिया है। योगी ने जो मीटिंग बुलाई है उसमें कह दिया है कि किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। बख्शा किसे नहीं जाएगा? जिसने पत्थरबाजी की शुरुआत की, जिसने हंगामा शुरू किया, जिसने गोली मारी है। तो जिसने गोली मारी है उसके चारों तरफ जितने कैमरे, जितने मोबाइल, जैसे ये आरोपी है, जितने आरोपी है, या फिर जो इस विसर्जन यात्रा में शामिल हुए थे उसमें भी कई लोग हैं जो मोबाइल लेके खड़े थे। जब ये हो दंगा हुआ, हंगामा हुआ, तो उन लोगों ने भी शूट की है कि किन किन घरों के ऊपर से पत्थर चले हैं। और ये मोडस ऑपरेंडी रही है अभी Uttar Pradesh की पुलिस की। और इसीलिए अखिलेश यादव जैसे लोग परेशान रहते हैं कि जब योगी का बुलडोजर फिर चलेगा तो उन आरोपियों के ऊपर चलेगा, क्योंकि जिन गलियों से यात्रा निकाली जाती है, विसर्जन यात्रा ही सही या शोभा यात्रा, उन गलियों की चौड़ाई देख लो भाई। उन गली ये जो मुस्लिम मोहल्ले हैं अवैध कब्जा करके गलियों में बैठे हुए हैं, तो जो अवैध कब्जा है, गली में मकान बनाए हुए हो, उस पर तो बुलडोजर चलेगा, चाहे आप सुप्रीम कोर्ट चले जाओ, सुप्रीम कोर्ट से आदेश ले लो। तो इसलिए इस बार भी 24 घंटे के अंदर योगी ने पूरे मौलानाओं की ये जो गर्मी है वो शांत कर दी है। अखिलेश यादव तो बैकफुट पर आए हुए हैं, उनको लग रहा है कि अब किसी तरीके से मुसलमानों को खुश करने की कोशिश करें।
यूपी एसटीएफ के चीफ हैं amitabh yas, वो हाथ में पिस्टल लेके उतर गए हैं इनका बवाल देखने के बाद।
बिल्कुल उतरना ही चाहिए, वो एसटीएफ प्रमुख हैं और वो अगर शांत में जीप में गाड़ी में बैठकर सिर्फ कांस्टेबल और इंस्पेक्टर को डायरेक्शन देंगे तो फिर वही व्यवस्था रहेगी जो पहले हुआ करती थी। इसलिए amitabh yas ने पिस्टल लेके इन लोगों का सामना किया और इन लोगों के लिए खौफ का कारण यही बना है कि जब एसटीएफ प्रमुख खुद मैदान में उतरे हैं तो अब हमें बख्शा नहीं जाएगा, क्योंकि योगी का सीधे आदेश है। इसलिए 42 से ज्यादा गिरफ्तारियां हुई है, कुटाई पिटाई और अगला इनकाउंटर प्लान है कि जो अगर इस बीच धर पकड़ की कार्रवाई में रोक लगाए, जो इस बीच पुलिस छावनी बनी हुई है पूरे, और उस छावनी में कोई भी अगर छेद करने की कोशिश के, कोई इन लोगों के तरफ से किसी के घरों पर से अगर पुलिस के ऊपर पत्थरबाजी होती है तो फिर रोको नहीं, इन लोगों को ठोको, क्योंकि ये इसी की भाषा समझते हैं, ये इसी की भाषा बोलते हैं और उसी की भाषा में उसका जवाब मिलना चाहिए। इसका मतलब है कि जिस तरीके से इन लोगों ने अब तक कॉन्स्पिरेसी की है, वो कॉन्स्पिरेसी तो धाराशायी हो गई। अब इन लोगों के ऊपर जो एक्शन हो रहा है उससे जितने ये मौलाना गैंग के मेंबर हैं अभी बिल में छिपे फिर रहे हैं, इनका हमेशा से ये तरीका रहा है, पहले अटैक करो फिर भागते हुए इधर उधर छिपते रहो, तो वो छिपने से भी काम नहीं चलेगा, बिल से निकाल निकाल कर इन लोगों के ऊपर कार्रवाई की जाएगी। योगी अभी रुकने वाले नहीं हैं। ये मीटिंग का दौर चल रहा है और मीटिंग में रिपोर्ट दी जा रही है कि तुमने क्या-क्या किया। एक एक घंटे की रिपोर्ट हो रही है, एक घंटे में, पिछले एक घंटे में कौन सी कार्रवाई की गई। इन लोगों को शांत अगर रहना है तो शांति से रहें, अगर उकसाने की कोशिश करेंगे तो फिर Uttar Pradesh से बाहर जाकर रहें, क्योंकि Uttar Pradesh में ऐसे लोगों के लिए जगह नहीं बचेगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो बात अगर किसी और राज्य की होती तो शायद एक्शन में लापरवाही देखने को मिलती, लेकिन कट्टरपंथियों ने ये गलती सीएम योगी के राज्य में की है, जिसके बाद इनका बचना मुश्किल है। सीएम योगी के आदेश के बाद सभी आरोपी घर और शहर छोड़कर भागने पर मजबूर है, लेकिन ये चाहे किसी भी बिल में दुबक कर बैठ जाए, योगी की पुलिस इनको घसीट कर सलाखों के पीछे ले ही जाएगी। किस्सा यूपी का मैं आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।